नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की बेटी शर्मिष्ठा मुखर्जी ने राहुल गांधी को पत्र लिखकर उनसे न्याय की मांग की है। उन्होंने कहा कि आपके और कांग्रेस की आलोचना करने के चलते कांग्रेस समर्थक मुझे सोशल मीडिया पर ट्रोल कर रहे हैं। उन्होंने इस पत्र में राहुल से कहा कि मेरे पिता प्रणब मुखर्जी को भी अपशब्द कहे जा रहे हैं, मुझे न्याय चाहिए। शर्मिष्ठा ने चिट्ठी में राहुल गांधी के नारे नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान का जिक्र किया। उन्होंने लिखा, आपका पसंदीदा नारा आपके समर्थकों के कानों में नहीं पड़ता क्योंकि वे आपकी आलोचना करने वालों पर सारी नफरतें झोंक देते हैं। अगर आप न्याय को लेकर सीरियस हैं तो ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन लें। दरअसल शर्मिष्ठा ने 5 फरवरी को जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में कहा था कि कांग्रेस ने पिछले दो लोकसभा चुनाव राहुल गांधी के नेतृत्व में हारे हैं। पार्टी को अपने चेहरे के बारे में सोचना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने अपनी किताब प्रणब my father में राहुल गांधी की राजनीतिक अपरिपक्वता को लेकर कई दावे किए थे। उन्होंने किताब में लिखा था कि प्रणब मानते थे कि राहुल में कांग्रेस को दोबारा मजबूत करने की योग्यता नहीं है। शर्मिष्ठा की इन्हीं बातों से नाराज होकर सोशल मीडिया पर कांग्रेस समर्थक उन्हें ट्रोल कर रहे हैं, जिसे लेकर उन्होंने राहुल गांधी को लेटर लिखा है। शर्मिष्ठा ने लिखा, मेरे पिता और मेरे खिलाफ ट्रोलिंग मेरे किताब के पब्लिश होने के बाद हो रही है। आप जानते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में केवल किसी की प्रशंसा करना शामिल नहीं है, बल्कि आलोचना को शालीनता से सहन करने की क्षमता भी शामिल होती है। हालांकि ये बात आप अपने समर्थकों को समझाने में नाकाम रहे हैं। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।